इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
1 ratti Mandoora Bhasma त्रिफला काढ़े और एलोवेरा के रस में संसाधित मुख्य घटक के रूप में पुराने लोहे के बछड़े के साथ एक आयुर्वेदिक खनिज आधारित सूत्रीकरण है। ये हेमेटिनिक यानी कि हीमोग्लोबिन के स्तर और हेमेटोजेनिक यानी कि लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में मदद करता है को बढ़ाता है के रूप में कार्य करता है, जिससे यह आयरन की कमी वाले अनीमिया और अन्य संबंधित बीमारी से निपटने में प्रभावी होता है। यह एक शक्तिशाली पाचन उत्तेजक भी है और यकृत स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। ये हो सकता है एमेनोरिया यानी कि अनुपस्थित अवधि और डिस्मेनोरिया के प्रबंधन में भी प्रभावी साबित होते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह आयरन की कमी से होने वाले अनीमिया और इससे जुड़ी सामान्य दुर्बलता से निपटने में प्रभावी हो सकता है। दो, इसमें कृमिनाशक और कार्मिनेटिव गुण होते हैं जो परजीवी कृमियों से लड़ने और पेट फूलने से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। तीन, यह एक पाचन उत्तेजक के रूप में कार्य करता है और यकृत और प्लीहा वृद्धि से निपटने में मदद कर सकता है। चार, यह एक प्रभावी फैट बर्नर के रूप में भी कार्य कर सकता है जो वजन घटाने की प्रक्रिया को तेज करता है। पाँच, इसमें हाइपोग्लाइसेमिक गुण होते हैं जो उचित रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखने में मदद कर सकते हैं। छह, ये बिलीरुबिन के स्तर को कम कर सकता है जिससे लिवर के स्वास्थ्य में वृद्धि होती है और पीरियड्स के दौरान अत्यधिक खून की कमी को रोकने में मदद मिल सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।